जब तारी में बन रहा है कैरमेल पूडिंग पहले इसको बना कर ठंडा करने रखते हैं असलाम अलेकूम वेलकम बैक टो माई चैनल सो फ्रेंड्स हो गया है एक और दिन और देखते ही देखते फ्रेंड्स नौ रोजे निकल गए पता ही नहीं चला आज दस्वा रोजा है रमजान क्या सारा साल ऐसे निकल जाता है कि पूछो मत तो खेर आज बहुत सारे काम थे निप्टाने के लिए मुझे तो मैंने जो घर के बेसिक काम जो रोजी हिरा है, डेली ःुटिन के डिली रूटिन के थे में हРИ bait है आज मैं बना रही हूं चिकन फ्लाव or किंजा रोजा नहीं रही है, चिकन फ्लाव की खायी है के टिफ्टारी के लिए यह फेक शला झाद तैयार हो चुका है और मैंने बोनलेस चिकन मंगाई हूँ लेकिन मुझे बनाना है वो अभी तक मैं सोच नहीं पाई हूँ पहले मैं यह सारी काम निपटालों फिर उसके बाद मुझे देखना है कि मैं क्या बनाऊं करके अगर सपोज मैं कुछ बना रही होंगी तो उसकी भी रेसिपी इसी हरी मिर्च डाल दी और आज मैं बहुत जटपटवारी चिकन बना रही हूं यह देखिए यहां पर मैंने पोटली नहीं बना कर सौफ धनिये के पानी को ऐसे उबाल के रख ली हूं और जब यह चिकन हो जाएगी तो जब चाबल डालेंगे तो लास्ट में यह पानी को मैं इस चिकन तो हो रही है और आज मुझे बनाना है इम्री की चटनी इम्री की वही वाली चटनी जो मैंने स्टार्टिंग के रमजान की दिनों में बनाई थी मैंने भूली दिन आप से कि वह कुछ चे साथ दिन चलेगा तो उसको खतम होके दो दिन हो चुका है कल मुझे बनानी लेकिन मैं नहीं बना पाई क्योंकि मम्मे के साथ मैं चली गई थी शॉपिंग के लिए अफिर आने के बाद मैं देखे था आपने मेरी हालत बिल्कुल नहीं थी तो आज वो चटनी भी बना के लेंगे तो चलिए अभी पूडिंग की टॉपिंग इसके अंदर डालते हैं तो चली एक हासे जम नहीं रहा था इसलिए मैंने डालने के बाद दुबारा फोन ले ली हूँ अब इसको डालते हैं इसके अंदर स्लोली स्लोली यहां पर चटनी बनके तयार है इसको इसमें खाली कर लेते हैं यहां पर देखिए चिकन प्लावी इदम तयार है और मैंने डिसाइड कर ली हूँ फ्रेंड की मुझे क्या बनाना है इत्ते पाक से यह सेविन आइस क्रीम के स्टिक है सिफ साथ बची है यह और यह किन्जा को यूज किन्जा नी इसको ली थी इसके स्कूल के अंदर उसको कुछ वक एक्स्पिरियेंस या क्राफ्ट के टाइम पर तो इसमें से यह साथ स्टिक्स बज़ के थी और मैंने इसको हठा के रग दी थी तो मेरी नजर पड़ी इसके तो मैंने सोची क्यों ना मैं इसका कुछ पॉप्सिकल स्टिक्स या तो फिर चिकन आइसक्रीम स्टिक जो चाहे बोल सकते हैं क्यों ना मैं वह बना लूए सारी चीज़ें घर में मेरे पास थी मेरे पास थोड़ा सा फ्रेश क्रीम भी रखावा है जो कि इसमें जाएगा आ कि यहां पर देखिये मैने चिकन नहीं हुँ यह आधा weitere lu चिकन मंघंए थी उस मेंसे मेने इतना निकाल ली हूँ Бख भग 200 ग्राम होगा इस मेंसे मैं यहाधा छिकन निकालके रग दियुक्ष तो यह 500 ग्राम चिकन है इसको दो के अच्छे से ले लिए हूँ मैंने, अब इसको डालेंगे जार में, अब इसमें मैं डाल रही हूँ, एक चमच भरके अद्रक लेसन का पेस्ट, और यहाँ पर एक चमच मैं डाल रही हूँ, लेसन और मिर्ची का पेस्ट, यह जो मैंने पीस के रखी थी, यह देख यहां पर दाल रहना हूं हरी मेर्च और इक हरा धनिया कोथमीर मेरे पास नहीं था क्या कहते हैं Qodina वरना वा भी डॉल सकते हैं इसे इंदर सिर्वकोतमेर थी मेरे पास आप इसमें डाले रहना हुँ यह फ्रेश क्रीम थोड़ी सी बची है पास इतनी है और फिर ये एक छोटा सा चीज का तुकड़ा थोड़ा सा एक चमच पटर मसका है ये फिर यहाँ पर डाल रही हो मैं ब्लेक पेपर, काली मिर्श का पाउडर बहुत बेसिक से मसाले जाएंगे जो हमेशा हर चिकन के आइटम में यूज होता है बस वही सारी चीज़े है नमक यहाँ पर है ये जीरा पाउडर यहाँ पर डाल रही हूँ एक चमच चाट मसाला पाउडर और इसमें अब जाएगा एक ब्रेट का टुकड़ा ताक कि जो मॉश्चर होगा चिकन के अंदर वो इसके अंदर ये सोक लेगा तो चलिए यहाँ पर मैं निम्बू काट रही हूँ यहाँ पर डालेंगे निम्बू का रस आधे निम्बू का रस आधा या आधे से कम भी डा सकते हैं लेकिन आधा डाल देना हूँ बस यह हो गया अभी से हम ग्राइंड करके लेते हैं तो friends यहां पर देखिए यहां पर मैंने इसको पीस के निकाल ली हूँ अच्छे से और अब बनाना है bread crumbs तो यहां पर bread और बचे वे थे तो मैं bread crumbs बना लेती हूँ तो चली friends इतना तो हो गया है अब bread crumbs को भी अच्छे से मैं वो करके ले लेती हूँ और जब मैं इसका मिक्षर पीस रही थी friends की चिकिन का जब कीमा बना रही थी तो उस वक्त थोड़ा सा मुझे लगा था कि इसका जो मिक्षर है थोड़ा सा गीला लग रहा है जब इसको हम ब तो दो ब्रेट के तुकड़े में इसमें डाली हूँ तो आपको अंदाजा लग जाएगा कि जब भी आप बनाओगे अगर थोड़ा सा चिकन थोड़ा लग रहा है तो उसके अंदर आप डाल सकते हैं एक ब्रेट का तुकड़ा और एक स्ट्रा तो चली एतनी चीजे तो हो देखें यहां पर मैंने ब्रेट कर्म्स को भी करके ले लिए तो चलीए मैंने यहां पर लिए हूँ एक अंडा इसमें डालेंगे थोड़ा सा नम्माक एक ही लिए हूँ मैंने मुझे लग रहा है सेवें स्ट्रिक्स है तो हो जाना चाहिए अगर लगा तो मैं फिर एक और अचाहिए ने ही ले लोंगी लैकिन फिन हाल एक ले रही हां और थोड़ा सा इसमें डाल रहे हूं का sachय मिर्श पाउडर हो जुला घ्या रीजज़ों हाटों को थोड़ा सा ग्रिसिंग कर लेंगे इसको आप कोई भी शेप दे सकते हैं राउन है आइस क्रीम का शेप है कोई भी शेप देखते हूं इसे क्या शेप बन रहा है चब यह हो गया अब इसमें डालेंगे आइस क्रीम स्टिक इसको अच्छी तरह सेट करेंगे अंदर इसको अच्छी से लॉक करेंगे यहां से चलिए, अब इसको डिप करेंगे अंडे में और फिट इसके ओप अच्छे से ब्रेट क्रम्स लगाएंगे यह देखिए और इसको साइड में रखते जाएंगे तो यहां देखिए यहां पर यह साथ स्टिक्स के अंदर आ चुकी है और अब इतना मेरे पास बच गया है इतना सा बच गया है तो इसका कबाब का शेप देकर इसे रांड रांड टिक्की की शेप में इसको फ्राइ कर लोंगे एक अंडा ली थी एक अंडा भी काफी हो गया देखिए इतना बच गया है इसमें से अंडे में डिप करके इसको अभी बेट क्रम्स में लपिटे है तो चलिए मैं दुबारा आ गई हूं किछिन में और अभी बज़ रहे हैं 6-20 और हमें करना है उसे लो टू तो चलिए यहां से एक साइट से हो गया है तर्न करें देखते हैं इसके आप तो यहां देखिए इसको लो टू मेडियूम फ्लेम पे आगे पीछे से फ्राइ करके अच्छे से इसको निकाल ली हूं मैंने तयार हैं तो आप करना है छाएया अफ्तारी के लिए आज कौन आया था हमारे घर पर असलाम आज आया थे असद भाई हमारे घर पर और अफ्तारी करें बास हमनों बैटे है चाहिवाई पीकर और अफ्तारी के बाद ना फ्रेंड बहुत ज़ादा शूस्तिया तो खेर अफ्तारिय अलम्दुरील अच्छे से हो गई है और अगर मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा हो और ये रेसिप अच्छी लगई हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब और फिर मिलते हैं इंशालले एक ने वीडियो के साथ अब तक अपना खयाल रखिए अल्